अच्छ चल रहा होगा लाइफ में अच्छ चल भी नहीं रहा होगा तो चलने लगेगा ठीक है बात करते हैं अपने लेक्चर की स्रीच की इनसे मिग्जाम की तयारी की तो हमने बस अभी एक लेक्टर डाला है पूरा यूनिट में एक लेक्टर में खतन गड़े थी पैंथीशनेट का वीडियो था उसमें मैंने फिर्फ्ट यूनिट में आपका चो सिअधे और रैंडम स्कैन और रेफ्टर स्कैन तोनों मैंने खतन कर जाता हूँ वह पर फस्ट यूनिट में जो भी था हमारे डॉकिक अभी अभी मैं 5T unit compiler design भी डालूँगा, यह unit हमारी जो basically होगी, वो compiler design के होगी, जिस मैं 5T unit में cover कर लूँगा, जहां पर मैं compiler design के phases की बात करूँगा, जितने phase पूरे compiler design में हमें पढ़ना है, तरीका का phase जो है, जितना phase हम पढ़ेंगे, उसी phase को ही, जो हम अभी बताएंगे phase लेकर, उसी phase को हमें पढ़ना है पुरे compiler design, compiler का काम क्या होता है, compiler का करता है, High-level language को Low-level language में बनाता है, Колि machinery code में बनाता है, जो हम code अपना लिखते है, High-level language, C++, इन सबमें, मसीन को हम जाने के लिए, machine code में low-level language, वो कैसे compiler बनाता है, जितने भी हम phase की वही हमारा syllabus होगा जो मुँद बताऊँगा और उसी syllabus से लेकर उसी syllabus को हमें पढ़ना है और वही हमारे compiler design के पूरा syllabus में है जाए वह तो इस पूरे लेक्चर में बात करूंगा आपका पूरे फेजिस की बात करूंगा फिर वहाँ पर सीधे उसके बात करूंगा फिर हम पार्सिंग की जब बात करेंगे पार्सिंग हम चीजों को देखेंगे बहुत अच्छी तरीके से फिर्फ हमारा इंट्रॉडक्शन रहें और कैसे क्या चीजे करना है वह हम फेज में ही देखेंगे उससे चीजे रिलेट करते रहेंगे ठीक है चल रहें वीडियो पे तो विसिकली यह कंपाइलर डिजाइन की यूनिट क् तक होगी तीक है अब देखो हो कि क्या बात करते हैं तो इसकी बात करुए कैसे कौन-brecht आते हैं तो आपके होता है छी का होता करता है कैसे कंपाइलेट करता है यह पढ़ने जब हम पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा ठीक है तो कंपाइलेट करते हैं को हम रिलेट करते हैं theory of competition से आटोमेटा इसे बोलते हैं हमनों आटोमेटा हम सेकेंड डियर नहीं पढ़ चुके हैं लेकिन आटोमेटा वीडियो में इसलिए मैं सेकेंड वालों को अपका एक वीडियो डालेगा अटोमेटा है तो हमें पढ़ना है तो आटोमेटा है क्या थोड़ा हुआ हो थोड़ा ग्रमर क्या होता है कंटक्स्त्री ग्रमर और चीजे जितनी है और जो जो भीच भीच में चीजे आती डहीं हो बताता भी चलो कोई आप ज़्यादा जरूर नहीं आप पीशे की चीज़े को पढ़ता है तो नहीं करों जो काम वाले चीज़ है वह जादा डिसकस करेंगे तो आप पढ़ लोगे हैं करता है कैसे करता है वह देखते हैं मैं फेज़ेस की बात करता हूं क्या होता है फिस अब आप पूरल में ने क्निद होता है यह नहीं पूरा इस पे इंपुर करते हैं ॐ टोकें मिलते है को टोकनाइजेशन आज़ेसं की बात करते हैं वार् नेतले के बात करते हैं फिर इसके बाद अला इकाने कि फेज ना परजे मैं यहीं हमें पढ़ना थे यह यूडियों हाद के चलू का लिआ Gen Sims कि आ भएग करें हैं बें ऑलो पास को तो अलो बात करें इसके दस्ट बात क्स t ठीक है फिर इसके बाद सेमेंटिक की बात करते हैं ठीक फिर इसके बाद इंटर्मेडियेट कोड जनरेशन की बात करते हैं कि यह हमारा फ्रेंट इन है ठीक है फिर इसी से करते हैं बाक बात करते हैं पिलाज्विक और फिर नेक्स्ट बात करते हैं जनिए है फिर इसी के बाद हमारा क्या होजाता है यहीं से हमारा है यूदक हाई दो लिवेल, दे यिसी को जरम में हम अनकर देते हैं , जो हमारा, क्या होता है क्या करना इसे हमारा को जा मैं क्प्यूटर सा बज Cleavy Events करते हैं समझा देख इस को विए यह होता है काम देखो अब मैं समझाता हूँ कुछ चीर सम्झों यहां पर तो लाएक्स्केल प्रठीद का बडशल तो आईसे कि बात करें तो चैरेक्टर और शनारियोंगे और हमें वी हाउटपुट जो बी मिलेगा बताओंगा कि कैसे टोकेंज या लग거든요才 की बात करूँग यही कहां कि नियम आख ayصली है ? Lexical analysis पार्स्ट उनित में पढ़ेगे, syntax analysis के बारें जानेगे, semantic analysis क्या होता है, intermediate code generation क्या होता है, यह back end होता है ज्यान देंगे अब यह front end back end भी बताता हूं फिर उसके बाद code generate होने के बाद हम code को optimize करेंगे की code हमारा कैसा है, optimize करने के बाद क्या करेंगे पर पर बात करते हैं कि अब इनको देखना कैसे हैं, इनको देखना कैसे हैं, बहुत ही हार उनिट वाइस एक दो, तीन, चार, पांच, पांच है। इन पांचों को पढ़ेंगे अच्छी खाजी और सब को अच्छे करेंगे। तो बात करते हैं Lexical Analysis की, फिर Syntax, Semantic, Intermediate Code Generation और Code of Prevision बाद में देखेंगे, अब ही हम बात करते हैं कि इसकी Lexical Analysis की, फिर अलग-अलग Unity की बात करते रहेंगे, तो सब कुछ बिसर्फ करते रहेंगे, चलते हैं Lexical Analysis की, इसकी बीच में बात करते हैं, क्या-क्या होता है, यह phase है Compiler Design का, यह हमारा पुरा क्या है, phase है पुरा Compiler Design का, तो आता है तो आप थोड़ा थेयरी भी पढ़ लेना है, अब मैं चलता हूँ थोड़ा, क्या है इसके बीच, इसके पीछे reason, इसके पीछे concept क्या है Lexical Analysis के, इन सब को छोड़ दो, इन सब की बात बात में करेंगे, अभी ह हमको इस पे focus करना है, तो इसके पीछे क्या concept है उसको देखेंगे, कैसे solve करना है, first of a कैसे निकालना है, follow of a कैसे निकालना है, इस सब इसमें है, क्योंकि यह अगर हमारा मजबूत हो गया, main, यह हमारा यह passing वाल है, ठीक है, यह syntax, unit second जो होगी, बहुत ही important है, क्योंकि पूर इसकी, lexical analysis की, जो हमारा first unit, देखो, lexical analysis में होता क्या है ध्यान देना, चीजों को समझना पहले, lexical analysis में हम क्या करते है, क्योंकि फ़स्ट होता है, कि जब हम किसी भी, कोई भी code लिख रहे है, इनते है, जैसे मैंने कोई भी code स्टार्ट क्या, तो code स्टार्ट करने से पह लिखा मैंने, include studio.s, फिर जाके हम इंटीजर में, फिर जाकर, तो क्या करते है, क्या करते है, input कराते है, computer सा समझाते है, अपनी चीजों को, ठीक है, तो लेक्सिकल analysis में क्या होता है, ये stream of character होता है, मनलब characters में input कराते है, ठीक, अब character input कराते है, तो lexical analysis का सिर्फ इतना काम होता है, कि उन character को, तोकेन में, बता है, कि how many tokens, मतलब कितने token है, मतलब तोकेन में, किसमेs convert करें, उसfold syntax analysis को देते, होतलब इसका काम है character को लेना, tokens में बनाना, जितने token है, उसका create करना, पूरा output में token लेको जरो syntax को दे देना फिर इसमें इसका ये काम नहीं है कि कितना error है क्या है no इसका कुछ हिससे लेना देना नहीं है ध्यान देना वो जब हम parsing की बात करेंगे तब हमें वहाँ लेना देना रहता है लेक्सकल अनल्सिस में सिर्फ आपको कैसा भी code मिलना है उसको बताओ कि how many tokens वो question पूछ सकता है question भी दिखाऊ हुआ कि इसमें कितने tokens हैं पूरे क्या गयतने tokens क्या होते हैं बता रहा पूरे code दे दिया अब को ने बता दिया कि कितने token हैं इसमें lexical analysis को बता दिया कि पूरी तरीके से मिच कर हमें बताओ कि क्या होता है तो ज्यान ने stream of character होता है तो को भी character हमने लिए ठीक है अब अब टोकेंस की बात करते हैं टोकेंस में क्या क्या होता है इसको tokenizer भी बोलते हैं इसको lexor भी बोलते हैं और इसको scanner भी बोलते हैं यह चीजों को scan करता है lexical analysis क्या करते हैं चीजों को scan करते हैं जितना character दिया हुआ है ठीक है उसको scan किया जाता है कि टोकेंस में बात करें तो कि क्या कौन कौन आते हैं तो कि बात करूं मैं तो कि इसमें आते हैं जब lexical analysis की बात करता हूं तो टोकेंस में फर्स्ट आता है हमारा identify कि इस टिसल करेक्ट है आपका constant फिर आपका मान के जो अपरेटर और आपका आता है keyword आपका आता है operator ठीक है यह आता है टोकेंस में कि कोड दिये हुए है अगर टोकेंस देखना है कुछ इसका रोल भी होते हैं कैसे हमें मतलब count करना होता है tokens में क्या कैसे कर से लिया जाता है कोड का real form ध्यान दे रहा हम टोकेंस को देखना कैसे है कोड का real form जो है कमेंट को token में नहीं लिया जाता कि कोई value code में नहीं होती तो कोड का real form जो real बता है चीजों को वह मैं अभी example में आपको दिखा रहा हूं वह tokens में आ रहेंगे बात समझे लो क्या जैसे मैं बात करूं identify की identify क्या होगा जो हम decide गए जो programmer decide करेगा X हो गया Y हो गया A हो गया B हो गया जो क्या करेगा बताएगा वह identify का काम है इस्पेशल करेक्टर इस्पेशल करेक्टर में क्या आगया डॉलर आ गया कुछ भी आ गया जो इस्पेशल करेक्टर है हमारा M परसेंट आ गया ठीक constant में क्या आ गया जिसकी value fix है 20 30 40 50 बात समझे लो ओपरेटर में आ गया plus minus जितना है assignment operator जितने भी है मेरी बात समझे लो keyword का आगे keyword में integer why for जितने भी return क्या है keyword separator separator में क्या है bracket हो गया हमार कोई भी bracket हो गया ठीक है semi caller बात समझे लो क्या तो यह क्या है separator है तो यह tokens में आते हैं बात समझ रहा है sort में बता रहा हूं ज्यादा आपको पढ़ना है इसको theory है theory आप होँआ पर पहले बता जुगा हूं मेरा काम है यह concept को समझाना ठीक है यह tokens में आते हैं अब मैं सीधे आता हूं question पर अगर मुझे कोई question देदी है बता दिया how many tokens ठीक है कितने token है उसमें आप मुझे वो बताओ तो वह आपको कैसे बता लो मैं 2 question दिखाऊंगा दो तरीके से दिखाऊंगा इससे आपको बहुत अच्छी तरीके समझ में आ जाए जो पूछे जाबी चुकिया है गेट में भी अनुस्ट एक्जाम में भी पूछे जा सुकिया है और फिर मैं बताता हूं question में क्या कैसे करना है ठीक देखते हैं देखो अब यह पूछ विया कि इसमें कितने tokens हैं बताओ जी यह code हमें दिया हुआ है एक दो तीर चार ठीक है गिंदे चल रहा हूं पांच हमें यह नहीं count करना है पहले tokenization ठीक है फिर क्या है हमारा comment है यह नहीं लिया जाएगा code का क्यों भी पार्ट नहीं है तो इसको क्या करेंगे निगलेट करेंगे यह हमारा token में यह ना जाएगा फिर 5 के बाद integer क्या है 6 7 8 9 यह operator है यह हमारी value है जो हमने identify किया है ठीक है कितना हो गया 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13 14 ठीक है 15 16 17 17 17 अब इधर देखो यह प्लस प्लस की बात करो अब इजहान से समना अब मैं इसकी किसकी बात करा हूँ प्लस प्लस की प्लस प्लस तो यह क्या होता है अगर मैं बात करोंगो ए प्लस भी तब तो ठीक है लेकिन मैं code में जाता हूँ तो इसको आपने क्या किया है आप कैसे लेते हो जब मैं ए प्लस प्लस लिख दिया क्या है साइन हो जाता है एक बढ़के ठीक है तो यह क्या प्लस एक है फिर इसका रही हाल इसके साथ भी होगा यहां पर दो फिर से यहां पर दो लेंगे और यह भी क्या लेंगे एक ही लेंगे करेंट नमर आफ टोकेंस कितने हो गये फाई खाई मेरी बात समझ मेंगे लेगे जहां पर आपको रियल वैलू मिल रही है फ्राम देना चैसे इसकी रियल वैलू हमें कोड की जो हमारी रियल वैलू है उसको देखते हैं हमको राइट चैट पर भी देखना होता है वहाँ जैन नंबर आफ टोकेंश बताएंगे यह समझ मैं किलीर वह रहा हूंगा पूरी तरेके से यहां तक अब चलते हैं यह टोकेंश की कहाणी थे अब एक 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 जांपल आपको वह देखाती हूँ उससमें पहले हूँ अच्छी तरीके से ती तीक है यह को इसमें बताओ यह कूच चुका है नबर आफ़ टोकेंश कि 1. यह हो गया हमारा, 1, यह पूरा, यह फिर यह हमारा, 2, फिर यह पूरा, यह डबल बोटाइशन में जाना तरहे क्या हो गया, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, आपको यह नहीं देखना है कि कोड में क्या उल्टा लगा है नाव आफ टोकें से बताने क्यों कि यहां का काम उसे को लगा टोकें देना टोकेंशेंग का लकिक्सिक्टेयस है सैकेंड स्टेज की बात करते हैं क्या होता है है कि अगर ऐसा कोई कोड है कोड में कर दिया कर दिया यह इलकरेक्टर जो इसमें है इसको रट के जाना है आपको कुछ कहां से पूझता है तो वह हम वह उठाएंगे इसको बहुत अच्छे से देखना जो मैं नेक्स बताने चलना हूं तर 15 मिनट बहुत ही ज़्यादा काम आए अब मैं बात रहता हूं इसकी मैं कहता हूं इसको बताने का निकालने का सबसे सौट तरीका बता हूं कैसे क्या तरना है कोई भी फर्स्ट ओफिए के मफ़े मुझे एक को ए दिया है कुछ भी है अब उसमें मुझे फर्स शॉफिस का निकालना है क्या फिर्स्ट ऑफिर्थ करता गया है जो भी कि और की जो को सब्स्टफ समुख यह का सब्सक्री दिखाना है जो मरी बंब उन पक्रोच जैसे और इसके थीन रूल है तर्मिनल क्या होता है तो हमें क्या मिलेगा तर्मिनल मिलेगा और एक चीज़ हो जाए सेकेंड फॉस्ट ओफ एपसाइलन कुछ नहीं हो ठीक है कुछ यहां समझने एक पहली हो जाने और फाइस एबीची डी ऐफ जी एच आई ठीक है कोई सीए चीए बात समझना अरे अब ध्यान दो इसको काम कैसे करना है कुछिशन देखो यह हमारा कुछिशन अब उसने बोला इसका फॉस्ट ऑफ बताओ उसने ऐसा बोला फॉस्ट ऑफ एस क्या हो अब आप कैसे बताओ ठीक ह यह ध्यान से देखो हम तर्मीनल को इस मॉल लेटर में दिखाएंगी तिखाते हैं यह आप जानते होगे तियरी अपने पड़ा होगा वेरियेबल जो हमारा होगा वह क्या होगा आप कैसे क्विस्टिन को डील करना है लाइक जैसे रिजिनिक को देखते हो ना सेम वही काम लोग फिर में दोनों में ही करना है अब इस प्यूस्टिन को यह तो सिंपल्स है आपको कैसे फॉस्ट ऑफेस निकालना है तो क्या करोगे ऐसा हमारा क्या है वेरियेबल कैपिटल में अब इससे क्या है चीज़े ए बीसी डीएफ जी एच आई एबीसी एक स्ट्रिंग है ए इसका यह तर्मिनल है इसका क्या है फॉस्ट ऑफ इस पूरी स्ट्रिंग को कहाना है फॉस्ट पलेस तर्मिनल ओंसका ऑगे इसका इसका एंसर क्या गया रहा है दिए फ यह क्या है टर्मीनल है एब दूसरा दूसर में इससे बढ़ाए यह टर्मिनल की बात कि ए तर्मिनल को देखा इसकी फॉस्ट स्क्राइक्टर कैस्ट्रिंग का ठीक है वह हमने डाल दिया फॉस्ट आप इस फॉस्ट निकालना है बाई चांस आप मैं दूसरा कुस्टिन बता रहा हूं कि यह अगर साइलन आ गया यह कुछ और आ गया तो कैसे वैरियेबल से टर्मिनल सबसे पहले आप चलो जहां पर आपको टर्मिनल दिखर आए कोई उठालो और उसको लेकर चलो यह अप्साइलन है ठीक है यहां से चलते हैं हम से लेकर चलते हैं सी का अगर मैं बात करूं सी के फर्स टॉफ सी की मैं मुझे फर्स टॉफ स्टॉफ मुझे फिर्मिनल नहीं मिला फोस्ट ऑ पे यह के लिए फिर आत्स दान्प है यह मिलेगा फर्स टॉफ यह e ke le एपसाइलन वह ने पुट किया मैं बताता हूं तो पहले मैं क्या रहता हूं अगर मुझे फरस्त-अफ चाहिए तो सब्सक्राइब क्या होगा है ऑगा है अब मुझे फर्स्त-फ ए चाहिए तो सड़ी जिए ध्यां से देखो फरस्ट-फ ए में क्या क्यां दिखना को आप धियांजे दो फॉर्सटाप एमय जमैंने रखा तो यहांपर ए ना एक साइलन मतला आदा एक साइलन करना मतला एक साइलन कर दो लिए टो एक साइलन की जगह क्या हुआ विला है खिह और यह हम फस्त आप यह एक की जगह दो यहां पे रहे और एक साइवाइन आए यह एक साइलन को रखा नहीं अब आप साइलन का मनुद्ध कुछ नहीं फिर हमाद अगर मैं बात करू टारू टारिव यह डिवाइड हो गया फरस्ट ऑफ तो S के लिए मुझे फर्स्ट ऑब बी चाहिए यह तो फिर से अप्साइलन मिल गया तो फिर से अप्साइलन के लिए यह लिए यह लिए बी का अटाने के बाद अप्साइलन को हटाना है तो फिर से अप्साइलन को हटाना मतलब हमें ले जाना अप्साइलन जो भी था इसी फॉर्म में हमारा यह पूरा चाहिए यह हमें पूरे टर्मिनल में मिलना चाहिए यह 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 पर वैरियेबल नहीं दिखना चाहिए राइट साइड में कहने का मतलब अबी ऐसा क्य yerde यह हमें क्यों लिलq यह यह सी यह ही रखना था क्यों यह टर्मिन एमें ऐन चाहिए जो में सधर ना चाहिए बात समझते हैं, टर्मिनल की बात करता है, फॉस्ट आप यह जब हम फॉस्ट की बात करते हैं, तो क्या, सी की जगे हमने क्या रखा, पहलो पुट कर दिया, क्या आगा है, सी यह फॉस्ट आप साइट, अब देखो यह थी है, हमारे क्या हो के वेरियेबल अड़ गए, हमें क् तो यहां से हमें टर्मिनल में देखना है, और तर्मिनल यहां फरकूट करना है, तो हमें फॉस्ट आप समझा की नहीं, पहले हमने क्या किया, एक को किया, एक को यहां से आया, फिर एक को हटाने के बाद फिर से हमारा बी बचाता हो, तो बी को यहां से लिया, सी बचाता हो और अच्छी तरहिके से क्लियर होगो ओगा है। आपसों आपसों देखते हैं अरो अब मुझे इसका मैं बात करूँगा, फॉस्ट ऑफ निकालोंगे, क्योंको मुझे इडास चाहिए, ठीक है, इडास के लिए मुझे ध्यान से देखना, फॉस्ट ऑफ निकालता हूं, यहां से चलता हूं, तो क्या मुझे मिल जाएगा, एक id मिल जाएगा, और यह bracket मिल जाएगा, यह bracket है जाएगा, ठीक एक bracket मिल जाएगा, यह terminal है, आज समय से terminal की बात कर रहा हूं, ठीक चलते हैं, अब मैं बात करते हूं किसकी, फॉस्ट ऑफ टी की, टी डैस तो है इडी, फॉस्ट ऑफ टी कितना होगा, फॉस्ट ऑफ टी की बात करते हैं, फॉस्ट ऑफ टी कितना होगा, f, f क्या है, f क्या है, id और, id और, c, id और c, f silent नहीं है, ध्यान रखना, f silent होता है, तो यह देख ले जाएगा, id और c है, first of f, हमने लिखा, first of t की बात क्या तो f है, first of f की क्या बात है, id और, c है, यह भी id और c है, अच्छा लोग आगे चलते हैं, जब मैं first of e dash की बात करता हूं, first of e dash की क्यों बात करूंगा, जब मुझे first of e चाहिए, first of e की जगा है, first of e की जगा है, first of t है, first of t क्या है, id और c है, यह हमाला एंसर है, अगर by way, कि मैं कहता, कि epsilon भी होता, तो क्या करते हैं, पूरा Christian बदल जाता, epsilon होता, epsilon यह आते रहते खतम करता, epsilon, फिर e dash होता ही नहीं, मतलब यह t खतम हो गया, फिर e dash बचा, epsilon यह मतलब e dash हो गया, first of t जब यह हट गया, इसका first of e dash भी निकालते, वह भी अंसर में आता, लेकिन यहाँ पर क्या है, epsilon नहीं है तो बच रहे, e dash नहीं था पहले, t था, अगर यहाँ पर by chance, t की जगह यहाँ पर epsilon होता, यह इसका answer है, चलता है follow of a क्या होता है, उसको रहता है, यह थी first की कहान, चलता है follow of a की बात करता है, first of a हो गया, follow of a क्या करता है, follow of a immediately, इसका rule जो बोलता है, वो क्या है, कि right side में, जैसे कोई भी हमारा context free grammar है, उसमें कह दिया, s equal to a b c है, यह क्या करता है, कि मुझे बोला ला किसी ने, follow of s चाहिए, follow of a चाहिए, follow of a चाहिए follow of a चाहिए, follow of s क्या होता है finalement, follow of s क्योंक कहीए बात करता है चोगो dollar हूँ, ठीक है ृसका rule this starting symbol से जब कोई relate करता है left side से तब इसका क्या होता है डॉलर होता है जब मैं यहां से बात करता हूं यह इसका rule है यहां से start हुआ है अगर जहां से start हुआ है हमारा left की variable यह यहां पर करता है क्या होता है इसका रूल होता है यह डॉलर होता है बात समझ लेना यह एंसर इसका फिक्ट है अब मैं बात करता हूं कि किसी ने पूछ दिया follow of a क्या होगा ऐसा कोई question दे दिया B is equal to B ऐसा कर दिया C और A अब कह दिया follow of a क्या होगा follow of a क्या करेगा right side वाली अपनी character देखेगा follow of a क्या पूछा है तो यह क्या करेगा right immediately B पे जाएगा और B के terminal को देखेगा किसके दोखेगा B के terminal को देखेगा right side में जो होगा हमें पूरा खेल है इसके right side से चलना है इससे नहीं इसकी तो कहां की बात में हम लाएंगे तो भी तो follow of a क्या होगा first of b होगा ध्यान देखेगा follow of a क्या होगा first of b होगा क्योंकि first आएगा तभी follow आएगा first of b मैंने खालो होगा cm d आएगा यह नहीं आएगा तो यह first of b होगा यह answer क्या होगा cm d यह follow of a ठीक question देखते हैं और अच्छा यह follow of a I think समझ में आया होगा है पूरा वही first of अगर आ रहा है या follow first अगर आपको first का पूरा आ रहा है concept follow को आजाएगा ठीक है थोड़ा इसको देखना होता है right side से और ध्यान है जब striking symbol की बात करते है starting से बात करते हैं तो उसका एक ही answer होता है ठीक question देखते हैं फिर पूरी चीज़े clear हो जाएंगी अच्छी तरीके से देखते हैं अच्छा question है और पूछा भी जा चुका है द्यांसर द्यांसर देखना पूरा concept clear हो जाएगा यहीं फिर देखो मुच्छा question पूछा गया कि what is the value of follow of a इसमर इसमर ठीक है ठीक है ठीक है चरु लेकए मैं follow of a की बात कर रहा 2 follow of a की बात करते ही सीधे में कि dwaں प्र आऊंगा यहां पर होंगा क्या बोलता है follow of a जब मैं सीधे बात कर रहा हूं तो follow of a सीधे बोलता है कि right side में अपने देखो कौन सा variable है क면 एसका क्या करो कि पूरा किया कराएगा फॉन थेकल चुल टू हमारा हो जाएगा अगर मा依े फॉलौ अफ हहे की बात करो सब्सक्राइद इसका किन इकाल देगा first of B तो फॉब ऐखल टू क्या हो जैका first of B मेरी बाध्यान से देखना कि Allaving Ça आस Marisma इसने इसको खाटम किया है इसको ख़तम चीजों कना फॉलो अब ऐक की एक जगा मैंने क्या किया इसको रखा अब्सकी लेकिनForce का मतलब फॉलू में यहां छी को सब्सक्राइब फोलू तक्राइब होता है तो फॉलो पॉलो फ जया करेगा यह अगया मतलब कुछ नहीं है भाई यहां पर फिक ध्यामिशे सुनना अब कहानी किस पर गई बी पर तो follow-up वी की जैसे इसे मैंने बाद किया किस पर कहानी गिए राइड साइड सी पर फर्सट ऑप सी पर कि चलो सी पर चलते हैं फॉस्ट आप सी क्या है अब यहां पर आप साइलन पर जैसे कहानी गई तो क्या हो गया यह कि यह भी बी की जिए अश्ट अब अप मैंने जैसे फॉलोड सी एक घそうですね big की कहानी खता हुआ है अब मैंने जब फॉलोड सी की बात की तो आद इसके बात खांन ही ला गई स्टार्टन पर इस बात तो फॉस्ट ओफ एस आ गया कि नहीं आ गया अजब मैं बात करता हूं कि जब इस टार्टिंग पर आजाता है तो फॉलो की कंडीशन में क्या हो जाता है यह यह यहां से भी देख सकते हो डी एफ यह पर गया तो डॉडर आ गया मेरी बात समझ में आई गी नहीं आई यह यह थी पूरी कहानिक इसकी फिर्स्ट की फॉलो की और जो हमारी थी पूर्ण फॉलो था थोड़ा समझने वाला है एक तरीक है रिज्णिक समझो लोगी कर अब बताएं गी नेक्स्ट नेक्स्ट इनुट में जो भी हमारा होगा उस तो पार्सिंग है बहुत ही इंपोर्टेंट यूनिट है में वही पूरी जड़ है कंपाइर डिजैन की उसको देखना मत बूलना और रही बात कंप्यूटर गाफिक्स की नेक्स्ट जो मारा लेक्चर पढ़ेगा पहली बात ऑटमेटा पर पढ़ेगा हो सके पर दो पर पर जाएक उनकी तरफ जादा दिनों की नहीं है जाना घंटों की नहीं है जलत पड़ जाएगा ठीक है तो फिर उसके बाद हमें थाड़ यर की बात करूं थाड़ यह में कंप्यूटर ग्राफिक्स कंपाइल डिजैन की फ़र्फ्ट यूनिट खता हूँ वह चु कंपाइले में भी तो हमें क्या पार्सिंग के बात करें हैं तो हमद बताएंगे पूरा इंट आक साइट वात करेंगे वहां पर सेकट़ेर अटोमेट रही बात होगी थोड़ा ढ़ीस अंगूरिसम को पीछे रख़ूू उसको बाद में क्लीर करेंगें क्लीर उसको भी फो झाल झाल